हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? आज है 22 दिसंबर 2021। 22 दिसंबर तक जितने भी currnt affairs के महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं उन सभी प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। पहला प्रश्न है, इनमें से किसने फ्यूचर ग्रुप में अमेजन के निवेश की मंजूरी वापस ले ली है और 202 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया? तो किसने भैया लगाया है? सीसीआई ने। सीसीआई का मतलब फुल फॉर्म क्या होता है? Competition commission of India. देखो, जब इसकी बात करते हैं तो इसमें जितनी भी सारी चीज़ें, इसमें कौन-कौन इन्वॉल्व था? एक तो मुकेश अंबानी, रिलायंस इन्वॉल्व थी, दूसरी जो कंपनी थी आपकी अमेजन, ठीक, और फ्यूचर ग्रुप। इसमें फ्यूचर ग्रुप में जो मेन कंपनियां थी, जैसे बिग बाजार थी, जिसको किसने ऑक्यूपाई कर लिया था? रिलायंस इंडस्ट्री ने। जब रिलायंस ने कर लिया था तो उसके बाद में फ्यूचर ग्रुप के साथ में इनका कुछ टाई अप था, जिस कारण से इन दोनों में मतलब ये चल रहा था कि मतलब ये जो सौदा रिलायंस का और फ्यूचर ग्रुप का हुआ है ये गलत तरीके से हुआ है, इसलिए अमेजन इस पर अपना अधिकार दिखाता था। लेकिन सीसीआई ने 2019 में इस फैसले को पहले एग्री कर लिया था, लेकिन अब उसने उसको वापस कर लिया और इस पर 202 करोड़ रुपए का जुर्माना भी लगाया। ये देखिए क्या कह रहे हैं, फ्यूचर, अमेजन फ्यूचर और रिलायंस फ्यूचर के बीच डील में कब क्या हुआ? 2000 अगस्त 2019 में 1500 करोड़ में अमेजन ने फ्यूचर ग्रुप कूपन में उनचास प्रतिशत की हिस्सेदारी खरीदी। उसके अलावा क्या है कि फ्यूचर रिटेल बोर्ड ने रिलायंस रिटेल के साथ में चौबीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए की डील को मंजूरी दी। ये अगस्त 2020 की बात है, ठीक। और मेन चीज़ अब आप लोगों को या, ये याद रखना, security and exchange board of India ने रिलायंस, रिलायंस फ्यूचर ग्रुप की डील को मंजूरी दे दी है, ठीक। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, देखिए अगला प्रश्न जो हमारा है वो क्या है, क्या कह रहा है, तमिल थाई वत्सु किस राज्य का राज्य गीत घोषित किया गया है? तो कहाँ का किया गया भैया? तमिलनाडु का। अब देखिए जब तमिलनाडु की बात आती है तो तमिलनाडु पे हम लोग ये कितने सेकंड का होगा? ये 55 सेकंड का होगा। और ये जो राजकीय गीत है तमिल थाई वत्सु, ये राज्य का राजकीय गीत जो घोषित किया गया है ये तमिल की माँ की प्रार्थना के लिए है। इसको घोषित किसने किया है? तमिलनाडु के सीएम कौन है? एम के स्टालिन ने। उसके अलावा तमिलनाडु में क्या है, नेशनल डुडोंग कंजर्वेशन सेंटर कहाँ पर है? तमिलनाडु में। ये किस चीज़ के लिए? समुद्री गाय के संरक्षण के लिए। उसके अलावा थाई पुसम महोत्सव कहाँ पे मनाया जाता है? तमिलनाडु में मनाया जाता है। अच्छा, क्लासिकल नृत्य क्या है? भरतनाट्यम। भरतनाट्यम भैया कहाँ का है? तमिलनाडु का है। अच्छा, मदुरई किस नदी के तट पर बसा है? कभी-कभी ये भी प्रश्न आप लोगों से पूछ लिया जाता है कि मदुरई किस नदी के तट पर बसा है, तो वैगेही नदी, ठीक।
अच्छा, वहाँ का एक जो मंदिर, फेमस मंदिर है, मीनाक्षी मंदिर, किस शैली में निर्मित है? तो किस शैली में निर्मित है? द्रविड़ शैली में निर्मित है। उसके अलावा मैटूर बांध कहाँ पर है? मैटूर बांध कहाँ पर है? ये भैया तमिलनाडु में है। और किस नदी पर है? किस नदी पर है? कावेरी नदी पर है। अच्छा, संगम साहित्य कहाँ से संबंधित है? तमिलनाडु से। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा ये है, हाल ही में परिसीमन आयोग ने किस केंद्र शासित प्रदेश के लिए अतिरिक्त सीटों का प्रस्ताव रखा है? किसके लिए रखा है भैया? जम्मू एंड कश्मीर के लिए। देखिए, जम्मू एंड कश्मीर के लिए ये 5 अगस्त 2019, 5 अगस्त 2019 को 370 और 35 ए, अनुच्छेद 370 और 35 ए को जब कैंसिल किया गया तो इसको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। जब केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया तो यहाँ पर दो भागों में बांट दिया गया, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख। लद्दाख को एक अलग केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया और जम्मू कश्मीर को अलग। जम्मू कश्मीर में विधानसभा का प्रावधान है कि जम्मू कश्मीर में विधानसभा रहेगी, लेकिन लद्दाख में विधानसभा नहीं रहेगी। जब इसमें फिर परिसीमन आयोग की क्या ज़रूरत पड़ी? 2011 की जनसंख्या के अनुसार जो परिसीमन हुआ, क्योंकि लद्दाख की कुछ सीटें कम हो गई। जब कुछ क्षेत्र जब लद्दाख का जम्मू कश्मीर का जब अलग स्टेट बन गया, मतलब केंद्र शासित प्रदेश बन गया, तब क्या हुआ कि जम्मू कश्मीर एक छोटा एरिया हो गया, तो इसमें परिसीमन की ज़रूरत पड़ी। परिसीमन के कारण क्या हुआ कि जम्मू में छः अतिरिक्त सीटों का प्रावधान किया गया। जो जम्मू क्षेत्र है ये वाला, ये जो हमारा जम्मू क्षेत्र है, यहाँ पर छः अतिरिक्त सीटों का वो किया गया। पहले सैंतीस थी जो अब तैंतालीस हो गए। और जो कश्मीर घाटी है, कश्मीर घाटी के लिए पहले छियालीस सीटें थी, कितनी थी? छियालीस, और अब उसमें एक जोड़ करके कितनी कर दी गई? सैंतालीस। अच्छा उस अच्छा उसके अलावा चौबीस सीटें पीओके पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के लिए भी छोड़ी गई हैं कि जब कभी भी पीओके हमारा इंडिया का हिस्सा होगा तब चौबीस सीटें उसके लिए दी जाएंगी। पीओके में देखिए, पीओके की अगर हम लोग बात करें तो पीओके ये देखिए ये एरिया आता है, प्लस ये जो गिलगित बाल्टिस्तान जो एरिया है ये भी पीओके का ही हिस्सा माना जाता है। ठीक, तो ये हमारा, और यहाँ की जो राजनीतिक पार्टियां हैं हालांकि इन, इन लोगों ने इसका विरोध किया हुआ है। यहाँ की जो पीडीपी चीफ महबूबा मुफ्ती हैं, इन्होंने साफ कहा है कि हमें ये स्वीकार नहीं है। उसके अलावा उमर अब्दुल्ला नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो लीडर हैं, उन्होंने भी इसी चीज़ को कहा है कि नहीं, ये गलत तरीके से हुआ है, लेकिन जो ये हो जाता है एक बार वो कर दिया, मान्य करना पड़ता है। ठीक, उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न क्या कह रहा है, आलोचना को मौन करने के लिए चीन ने किस ई कॉमर्स कंपनी को सिन जिन पिंक की पुस्तक पर समीक्षाओं को अवरुद्ध करने का आदेश दिया। तो किसको भैया किया है? अमेजन को। ठीक, उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा ये है कि हाल ही में किस सेना ने स्टील्थ विध्वंसक मोरगुआओ के लिए पहला समुद्री परीक्षण किया है? तो किसके लिए किया है भैया? भारतीय नौसेना के लिए। अब जब नौसेना की बात आती है तो इससे संबंधित और भी प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। अब ये देखिए जो हमारा मोर गुआओ है, पहली बात तो ये इसका मतलब ये है कि पी फिफ्टीन बी चार विध्वंसक डिस्ट्रॉयर बनने हैं, मझगांव लिमिटेड में ये तैयार होगा। उसके अलावा अब एक और है जैसे जो I N S Visakhapatnam, I N S Mormugao Goa में है ये, I N S Imphal, I N S Surat. अच्छा, I N S Vikrant स्वदेशी निर्मित विमान विमान वाहक पोत है ये, ठीक। उसके अलावा I N S Vela diesel से चलने वाली पनडुब्बी है, प्रोजेक्ट 75 के तहत बन रही, किसके सहयोग से बन रही? फ्रांस के सहयोग से बन रही। I N S Dhruv Bharat का पहला मिसाइल एंड उपग्रह ट्रैकिंग सिस्टम है, I N S ध्रुव। ये भी आप लोगों को इसके साथ में प्रश्नों को याद रखना है। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न क्या है, क्या कह रहा है? कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन के तहत प्रशासनिक सुधार लोक विभाग कब से कब तक सुशासन दिवस के रूप में, सुशासन सप्ताह के रूप में मनाया गया? तो भैया ये मनाया गया है 20 से 25 दिसंबर। अच्छा, सुशासन दिवस, सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? 25 दिसंबर को मनाया जाता है। ये किसकी जन्मतिथि है? ये पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जन्मदिन तिथि है। अच्छा, जब सुशासन दिवस की बात आती है तो इसके साथ में एकता दिवस, एकता दिवस कब मनाया जाता है? 31 अक्टूबर को। ये किसकी जन्मतिथि है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की। अच्छा, इसके साथ में अच्छा ये जो सुशासन सप्ताह है इसकी थीम क्या है? इसकी थीम आप लोगों को याद रखना है। इसकी थीम है भैया प्रशासन गांव की ओर। क्या है? प्रशासन गांव की ओर। क्या है? गांव की ओर। ठीक, ये इसकी आप थीम है, इसको भी आप लोगों को याद रखना है। अच्छा, हमने बताया एकता दिवस कब मनाया जाता है? 31 अक्टूबर को। किसकी जन्मतिथि है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की। अच्छा, पीएम ग्राम सड़क योजना कब शुरू हुई? पच्चीस पीएम ग्राम सड़क योजना, देखिए ये प्रश्न अक्सर पूछ लिया जाता है, तो कब शुरू की गई? ये भैया शुरू की गई है 25 दिसंबर 2000 को, 25 दिसंबर 2000 को ये योजना शुरू की गई। उसके बाद में अंत्योदय दिवस, ये कब शुरू किया गया? 25 सितंबर को। अच्छा, अंत्योदय जो 25 सितंबर को मनाया जाता है, ये किसका जन्मदिन है? तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय का जन्मदिवस है। अच्छा, पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? पराक्रम दिवस मनाया जाता है भैया 23 जनवरी को। 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस का जन्म दिवस है। अच्छा, सुभाष चंद्र बोस की एक पुस्तक है, बहुत ही फेमस पुस्तक है, उस पुस्तक का नाम क्या है? इंडियन स्ट्रगल। ठीक। अच्छा, उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने किसकी स्थापना की थी? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। इसके अलावा 1938 में सुभाष चंद्र बोस ने हरिपुरा का कांग्रेस अधिवेशन भी किया हुआ था। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न ये है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो कब भैया मनाया जाता है? 18 दिसंबर को। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न है, क्या कह रहा है, हाल ही में चिली के राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? तो ये भैया किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है गैब्रियल बोरिक को। ठीक, ये भैया है क्या, क्या कह रहा है कि on December 1921 ellipse millennial Gabriel Boric was elected as next president of Chile. अच्छा, चिली की बात करते हैं तो चिली ये है कहाँ पर? ये आप लोगों को मैप वगैरह हम दिखाते हैं तो ये आपका साउथ अमेरिका का मैप है और साउथ अमेरिका में जो बिल्कुल वेस्ट साइड का सबसे पतला सा देश है ये है चिली। ठीक, उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न ये है, किस राज्य सरकार ने माओवादी प्रभावित क्षेत्रों के लिए सहाय योजना शुरू की है? तो भैया माओ झारखंड ने, किसने शुरू की है? झारखंड ने। जब झारखंड ने शुरू की है तो झारखंड के बारे में हमें यह भी पता होना चाहिए कि यहाँ पर लगभग कितने ज़िले इससे प्रभावित हैं। तो कितने ज़िले प्रभावित हैं? लगभग 19 ज़िले इससे प्रभावित हैं। कितने ज़िले प्रभावित हैं? इसमें लगभग 19 ज़िले प्रभावित हैं और 14 से 19 वर्ष के युवाओं को, युवा प्रतिभाओं को खेलों की ओर आकर्षित करने के लिए ऐसा किया गया है। ठीक, अच्छा, जब इसकी बात चल रही है झारखंड की, तो झारखंड में एक टाइगर रिजर्व है। कौन सा टाइगर रिजर्व? पलामू टाइगर रिजर्व। ये कहाँ पर है? झारखंड में। अच्छा, कौन, उसके अलावा स्वर्ण रेखा नदी, ये भी कहाँ है? जमशेदपुर किस उस पे है? स्वर्ण रेखा नदी। अच्छा, बोकारो स्टील प्लांट, ये भी झारखंड में किसके सहयोग से बना? रूस के सहयोग से बना। और कौन सी पंचवर्षीय में बना? थर्ड पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत बना। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि नर्सरी खेल योजना, नर्सरी खेल योजना 2022-23 किस राज्य ने शुरू की? तो भैया किसने शुरू की है? हरियाणा राज्य ने शुरू की है।
अच्छा, इसका मेन कारण क्या है नर्सरी खेल योजना का? नर्सरी खेल योजना का मेन कारण ये है कि बच्चों को बचपन से ही खेल के प्रति उनका रुझान बढ़ाना। अच्छा, पहली यूथ तीरंदाजी प्रतियोगिता कहाँ पर हुई? तो ये कहाँ हुई? हरियाणा में ही हुई, ठीक। अच्छा, पहला ग्रेन एटीएम कहाँ पे खोला गया? हर, गुरुग्राम हरियाणा में। एयर टैक्सी, पहली भारत की पहली एयर टैक्सी सेवा हिसार से चंडीगढ़ के लिए शुरू की गई। ऑक्सीजन ऑन व्हील्स ये कहाँ पे प्लांट लगाया गया? हरियाणा के करनाल में। अच्छा, तराइन का युद्ध कहाँ भैया हुआ था? हरियाणा में हुआ था। तराइन के दो युद्ध हुए थे, एक ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था और एक ग्यारह सौ बानवे में हुआ था। ग्यारह सौ इक्यानवे में जो युद्ध हुआ था पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में हुआ था, जिसमें पृथ्वीराज चौहान की विजय होती है और मोहम्मद गोरी की हार होती है। उसके अगले साल ही ग्यारह सौ बानवे में तराइन का द्वितीय युद्ध होता है, जिसमें मोहम्मद गोरी की जीत होती है और पृथ्वीराज चौहान की हार होती है। तो ये इतने सारे प्रश्न आप लोगों को हरियाणा से याद रखने हैं। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा है, क्या कह रहा है, हाल ही में किसे बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीता है? तो किदाम्बी श्रीकांत ने जीता है। किदाम्बी श्रीकांत की बात आती है। अच्छा, इन्होंने किस किससे हारे थे? क्योंकि ये सिल्वर मेडल, इसका मतलब गोल्ड मेडल भी किसी ने जीता, तो लॉह किन, ये कहाँ के थे? सिंगापुर के। सिंगापुर के लॉह किन ने इनको हराया था, इसलिए इनको सिल्वर मेडल मिला और लॉह किन को गोल्ड मिला। अच्छा, बैडमिंटन के क्षेत्र में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसको मिला? बैडमिंटन के क्षेत्र में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसको मिला है? प्रकाश पादुकोण को। क्या नाम है उनका? प्रकाश पादुकोण। ये भी आप लोगों को याद रखना है कि बैडमिंटन के क्षेत्र में life time achievement award Prakash Padukone को मिला है। अच्छा, नंदू नाटेकर, कभी-कभी आप लोगों से ये भी पूछ देगा कि नंदू नाटेकर, ठीक, देखिए लिखने में थोड़ा वो रहता है, इस चीज़ का थोड़ा वो रखें। ये इनका भी निधन हो गया, ये किससे संबंधित हैं? तो किससे संबंधित हैं? बैडमिंटन से संबंधित हैं। अच्छा, उबेर कप किससे संबंधित है? उबेर कप किससे संबंधित है? तो ये भी भैया बैडमिंटन से संबंधित है, इसी को थॉमस कप भी बोलते हैं। अच्छा, कोपा और यूरो कप ये किससे संबंधित है? फुटबॉल से संबंधित है, ठीक। कभी-कभी आपसे कप दे देता है कि कौन, ये कौन सा खेल किससे संबंधित है, ठीक, ये भी आप लोगों को याद रखना है। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न आता है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य में वन अधिकारियों ने दर दर की ठोकरें खाते हुए खलिहान उल्लू को बचाया है? तो कहाँ भैया? बिहार में। तो जब बिहार की बात आती है तो बिहार के मुख्यमंत्री कौन है?
नीतीश कुमार। ठीक, ये देखिए वो उल्लू है, क्या कर the barn owl is scientifically called as Tyto alba. ठीक, it is the most widely distributed species of owl world wide. तो ये आप लोगों को याद रखना। उसके अलावा अन्य प्रमुख जानकारियों में जैसे 20 दिसंबर इंटरनेशनल ह्यूमर सॉलिडेटरी डे, उसके बाद में 22 दिसंबर जो आज है तो नेशनल मैथमेटिक्स डे होता है। उसके बाद में जो हमारी पुस्तक है इंडियन फिस्कल फेडरलिज्म, किसके द्वारा लिखी गई? फॉर्मर आरबीआई गवर्नर कौन है? Doctor why we Reddy. तो दोस्तों आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं और आज की ये हमारा जो वीडियो रहा है कैसा रहा इसके बारे में आप लोग अपने कमेंट और राय जरूर दें। Okay, thank you for watching.